प्रेमवर्क लेसन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें कैमरा इंटरनेट एंड मल्टी मीडा सॉफ्ट्वेर की वीडियो अपडेट्स के लिए आज की वीडियो में आज हम बात करेंगे डिस्प्ले प्रोजेक्शन की डिस्प्ले प्रोजेक्शन क्या होती है जब आप एक से ज्यादा स्क्रीन अटेच करते हो एक साथ तो उसमें आपको यह दिखाना होते है कि आपकी जो मेन स्क्रीन है वहाँ पे डिस्प्ले होनी है या या फिर दूसरी पे भी एक के साथ अगर आप दूसरी को अटेच करते हो तो उस पे भी डिस्पले होनी है या फिर आप सेलेक्ट करते हो कि जो पहली पे प्रिवीव हो रहा है वही सेम दूसरी पे हो और यह फिर एक और option है कि आप जिस पे आप operate कर रहे हो वहाँ पर preview ना हो लेकिन जो second screen है उस पर preview हो तो यह सब हम एक बिल्कुल shortcut key से हम यहाँ आज देखने वाले हैं कैसे हम चारो option एक साथ देख सकते हैं तो यहाँ पर मैं दो dual screen यूज कर रहा हूँ जिसमें इनको attach कर रहा है बट मैंने setting सिर्फ यह करी होई है अभी by default जो होती है कि सिर्फ इसमें preview दिखे पहले वाली screen में थोड़ा सा यहाँ पर time लगता है उसके बाद duplicate में क्या होता है जो आपका पहली screen पर है वही आपको दूसरी screen पर दिखेगा यह बहुत बड़ी screen भी हो चती है आपकी second वाली उस पर जो यहाँ पे जैसे कि आप laptop में भी करते हो उसके बाद second screen पर आते हो तो वहाँ पर जो वो होती है यहाँ पर मैं extend पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ extend पर करने बद क्या है जैसे मैं यहाँ पर मालो एक मैंने my computer को यहाँ पर open किया उसके बाद मैं इसको इधर लेके जाता हूँ तो यहाँ पर हम इसको यह attach हो जाती है आपस में एक से ज़्यादा 2, 3, 4 कितनी भी आ आप यहाँ पर कर सकते हो यहाँ पर अलग से connector आता है अगर आपको दो करनी है तो आपका normal वहाँ पर लग जाएगा दो के लिए slot होता है लेकिन दो से ज्यादा करनी है तो आपको उसके लिए connector आता है तो यह आपकी extend हो जाती है कि इस screen में आप जैसे यह especially आपका editing के time पर क इसमें जैसे हम इस पर click करेंगे जो first screen है वो जाती है disable और यह second screen पर यहाँ पर आ जाता है तो second screen पर यहाँ पर दिखाएगा यह especially जब होता है जब आप laptop में काम कर रहे हो तो laptop जो first आपकी पहली screen है उसको आप off करना चाहते हो वो आपको नहीं चाहिए और जो बड़ी screen है इस पर आप काम कर रहे हो तो उसके लिए होता है तो यह चार option आप सिर्फ एक window plus P press करके आपके सामने यह project display option आजाता है और इससे आप आसानी के साथ कर सकते हो तो फिलाल की वीडियो में इतना है अगर आपको एक quick tip वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like करें अग सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि में इस चैनल पर इस टैप की वीडियो लेकर आता हूं